Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 14th of November 2021. तो गाइस आज है तारीख 14 नवंबर 2021 और है संडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है DeepakYadavEducation. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है मॉन्टीनेग्रो को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसके आसपास कौन-कौन से एरियाज हैं, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि upsc प्रीवियस ईयर साल 2008 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग एक प्रीलिम्स के क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या था, साल 2007 में इसरो ने एक रॉकेट टेस्ट सक्सेसफुली कंडक्ट किया था और उस रॉकेट टेस्ट में हम लोगों ने क्रायोजेनिक इंजन्स का इस्तेमाल किया था। ठीक है, तो आप लोगों को बताना है ये जो साल 2007 में रॉकेट टेस्ट किया गया था ये कहाँ पर हुआ था, कौन सी जगह पर हुआ था। नीचे ऑप्शन दिए गए A Balasore, B Thiruvananthapuram, C Mahendragiri या फिर डी कारवार। इसके बारे में सर्च करना, आपको करेक्ट आंसर डेफिनेटली मिलेगा। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है मैंने आप लोग को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, प्लस टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से जाकर आप लोग देख सकते हो। देखो इसके बारे में हमने काफ़ी बार पढ़ा है, आपको मालूम होगा मैंने इसरो के स्पाई केस के बारे में काफ़ी बार आप लोगों को पढ़ाया है। चाहो तो आप लोग एक बार सर्च कर सकते हो टेलीग्राम पर, जैसे आप टाइप करोगे इसरो स्पाई केस आपके पास काफ़ी सारे नोट्स आ जाएंगे, पिक्चर्स आ जाएंगी, वो मैंने काफ़ी बार आपके साथ शेयर किए हैं। ठीक है, तो वहाँ पर हम लोगों ने डिस्कस किया था कि साल 2007 में भारत ने यहाँ पर क्रायोजेनिक इंजन्स का इस्तेमाल किया। हम लोगों के पास ये टेक्नोलॉजी काफ़ी लेट आई क्योंकि पूरा ये केस हो चुका था इसरो स्पाई केस, जिसकी वजह से हम लोग डेवलप नहीं कर पा रहे थे इस टेक्नोलॉजी को, लेकिन फाइनली हमने डेवलप किया और काफ़ी लेट हो चुके थे, काफ़ी सारी कंट्रीज हम लोगों से आगे निकल चुकी थी। ठीक है, इसके बारे में आप लोगों को याद होगा। तो यहाँ पर बढ़ते हैं आगे, तो चलो शुरुआत करते हैं। ये है आज का सबसे पहला आर्टिकल और एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, लेकिन आज का जो न्यूज़पेपर एनालिसिस है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के चाहे वो साइंस एंड टेक के आर्टिकल हो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लस फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चंस हो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज का ओवरऑल न्यूज़पेपर देखो, जनरली संडे का न्यूज़पेपर इतना खास होता नहीं है, लेकिन आज का न्यूज़पेपर बहुत खास है। एक एक चीज़ सुनते हुए चलना, नोट्स वगैरह मैं आप लोगों को यहाँ पर देता रहूँगा जैसा डेली बेसिस पर देता रहता हूँ।
अब इस आर्टिकल में बात की है नक्सल्स के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बताऊं ये जो आर्टिकल है हमारे सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे इंपॉर्टेंट होगा। तो जीएस पेपर थ्री के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स आते हैं, टेररिज्म आता है, ठीक है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म आता है, ये सारे टॉपिक हमारे सिलेबस के अंदर है। तो उनके पॉइंट ऑफ व्यू से डायरेक्टली यहाँ पर यह आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आर्टिकल में क्या बोला गया, अभी गढ़चिरौली के अंदर लगभग छब्बीस नक्सलवादियों को मारा गया है और इस पूरे ऑपरेशन के दौरान हमारे जो तीन महाराष्ट्र के पुलिसमैन हैं वो इंजर्ड हुए, वो घायल हुए, अभी हॉस्पिटल में उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। ये यहाँ पर इंफॉर्मेशन है। देखो यहाँ पर नक्सलवादियों का ये अटैक काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है। प्लस अगर हम बात करें पिछले कुछ टाइम से तो इस ऑपरेशंस के अंदर में हमारे बहुत सारे जो जवान है वो वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है। देखो अगर हम देखें साल दो हज़ार अठारह में एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ था जहाँ पे हमारे आठ सी आर पी एफ के जवान जो है यहाँ पर शहीद हुए। देन उसके बाद साल दो हज़ार उन्नीस के अंदर पंद्रह पुलिस पर्सनल यहाँ पर एक तरीके से उन्होंने अपनी जान गंवाई इस पूरे इंसिडेंट के अंदर। फिर आप देख पाओगे साल दो हज़ार बीस के अंदर भी इसी प्रकार से इंसिडेंट देखने को मिला जहाँ पर हमारे सेवनटीन सिक्योरिटी पर्सनल यहाँ पर वीरगति को प्राप्त हुए। उसी प्रकार से अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के अंदर आप देख पाओगे तो अलग अलग इंसिडेंट्स हम लोगों ने देखे हैं। अप्रैल दो हज़ार इक्कीस वाले को काफ़ी अच्छे से एनालाइज भी किया था हम लोगों ने, जो कि छत्तीसगढ़ के अंदर जो सुकमा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर हुआ था, जहाँ पर क्या हुआ बाईस जो हमारे जवान है वो वीरगति को प्राप्त हुए इस पूरे के पूरे इंसिडेंट के अंदर, ठीक है। ये चीज़ हम लोगों ने देखी थी। तो ये मॉइस्ट अटैक काफ़ी ज़्यादा है। देखो बहुत ज़्यादा मॉइस्ट अटैक देखने को मिलता है भारत के अंदर। भारत के अंदर बहुत सारी जगह हैं जो कि मॉइस्ट अफेक्टेड एरियाज हैं। तो हम लोग डिस्कस करेंगे आखिरकार ये मॉइस्ट क्या है, ये नक्सलवाद क्या है, कैसे बढ़ता है नक्सलवाद, प्लस इसका आज के टाइम पर क्या सोल्यूशन है, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। तो इस आर्टिकल के अंदर वही सारी इन्फॉर्मेशन दी गई, क्या अटैक हुआ है, कहाँ पर अटैक हुआ है, कौन इसको हेड कर रहा था, ये सारी चीज़ें बताई गई। लेकिन अब क्या ये पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर क्या होगा, नक्सलवाद के रिगार्डिंग आपसे पूछा जाएगा। इसके रिगार्डिंग आपको पता होना चाहिए आखिरकार नक्सलवाद को बढ़ावा कैसे मिल रहा है, प्लस इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है, आज के टाइम पर भारत के अंदर कौन कौन से अफेक्टेड एरियाज हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग को कवर करनी होती है। तो सबसे पहली बात हम लोग कवर करने वाले हैं इसको। देखो आर्टिकल इंटरनल सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर थ्री का पार्ट है। जीएस पेपर थ्री में बहुत सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं, left wing extremism, government policies interventions, linkages organised crime with terrorism, यहाँ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे सबसे पहली बात, आखिरकार ये जो नक्सलिज्म है ये लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है। देखो चाहे नक्सलिज्म कह लो, चाहे वो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म कह लो, चाहे वो माओइज्म कह लो, वो एक ही है सब, ठीक है। अगर हम बात करें इंडिया के अंदर इस पूरे कॉन्सेप्ट की, तो जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है इसी को हम लोग मॉइस्ट बोलते हैं, इसी को हम लोग यहाँ पर नक्सल बोलते हैं। लेकिन भारत में यहाँ पर नक्सल के नाम से जाना जाता है, लेकिन दुनिया भर में मॉइस्ट के नाम से जाने जाते हैं ये। तो इसके बारे में आप लोग को आइडिया रखना है। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये जो नक्सलिज्म वर्ड है ये निकल के कहाँ से आया है, तो वेस्ट बंगाल के अंदर एक गांव है नक्सलबारी, वहाँ से निकल कर आया है, क्योंकि यहीं पर ये शुरुआत हुई थी नक्सलवादियों की, ठीक है। नक्सलिज्म की शुरुआत यहीं से हुई थी। कभी मैं आपको इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा कि किस प्रकार से शुरुआत हुई थी, इसके इतिहास के ऊपर डेफिनेटली एक वीडियो बना बनाकर आप लोगों के लिए पब्लिश करूंगा, ठीक है। अभी फिलहाल जो इंपॉर्टेंट बातें हैं उसको हम लोग थोड़ा सा समझते हैं। तो यहाँ पर जो नक्सलिज्म है ये आज के टाइम पर लेस डेवलप्ड स्टेट्स के अंदर देखने को मिलेगा। खासकर ऐसे राज्य जहाँ पर बहुत सारे एरियाज़ अभी भी ऐसे हैं जहाँ पर विकास बहुत ज़्यादा नहीं है, जैसे छत्तीसगढ़ हो गया, उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, बहुत सारे यहाँ पर एरियाज़ आपको देखने को मिलेंगे जो कि लेस डेवलप्ड एरियाज़ हैं, वहाँ पर नक्सलिज्म सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर इनकी आइडियोलॉजी ही अलग होती है। इनकी जो आइडियोलॉजी है ना वो कम्युनिज्म वाली आइडियोलॉजी होती है। जो कम्युनिज्म है ये एक तरीके से आप कह सकते हो कि यहाँ पर आप कह सकते हो डेवलप किया गया था माओ सेतोंग के थ्रू। ये चाइना का एक लीडर था, ठीक है, जिसने यहाँ पर ये सारी चीज़ें डेवलप करी थी। तो इनकी जो मतलब आइडियोलॉजी होती है वो ये होती है कि जो स्टेट की पावर, मतलब सरकार वगैरह कुछ है ही नहीं, क्या है इनके हाथ में हथियार है, ठीक है। आप ये क्या कर रहे हैं, सरकार की पावर्स को हटाना चाह रहे हैं, सरकार को, गवर्नमेंट को हटाना चाह रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है मैं आपको समझाता हूँ। तो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के रीजंस क्या क्या हैं, अगर हम हिस्ट्री देखें ना तो किस प्रकार से इस लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को बढ़ावा मिला है वो आप लोग को समझ में आएगा। सबसे पहला यहाँ पर ट्राइबल डिस्कॉन्टेंट के नाम से एक आपको रीज़न देखने को मिलेगा। ये रीज़न क्या है ना, हमने क्या करा, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 को अपडेट किया और यहाँ पर अपडेट करते हुए हमने बोला कि जो बहुत सारे ट्राइबल पीपल जंगलों के अंदर रहते हैं उनको बाहर निकाला जाएगा, क्योंकि हम लोग क्या करना चाहते हैं, फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। तो हमने जंगलों को प्रोटेक्शन देने के लिए क्या करा, उन ट्राइबल पीपल को उस जंगल से बाहर निकाल दिया, ठीक है। अब जब जंगलों से बाहर निकाला, अब क्या हुआ, तो उनको काफ़ी हद तक दिक्कत हुई, क्योंकि वो जो ट्राइबल पीपल हैं वो उसी जंगल के ऊपर डिपेंडेंट थे, उसी पेड़ पौधों के साथ रह रहे थे, वहीं से कमा कर कुछ ना कुछ खा रहे थे, अपना जो जीवन पूरा है वो इसी प्रकार से यहाँ पर व्यतीत कर रहे थे। अब क्या हुआ, यहाँ पर हमने फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट पास किया और उसके थ्रू क्या करा, हमने फॉरेस्ट को बचाने के लिए ट्राइबल पीपल को बाहर निकाल दिया और ये हुआ मैसिव डिस्प्लेसमेंट। बहुत ज़्यादा मात्रा में ट्राइबल पॉपुलेशन को यहाँ से निकाला गया, डिस्प्लेस किया गया। और कौन से स्टेट में डाल दिया गया, नक्सल अफेक्टेड स्टेट्स के अंदर। मतलब लोगों को यहाँ से निकालने के बाद ऐसे राज्यों में आपने डाल दिया, वो लोग या फिर ऐसे एरिया में चले गए जो कि नक्सलिज्म से काफ़ी ज़्यादा अफेक्टेड थे, वहाँ पर नक्सलिज्म बहुत पहले से ही था। अब जब नक्सलिज्म बहुत पहले से ही था, वहाँ पर मॉइस्ट लोग बहुत पहले से ही थे, उनकी आइडियोलॉजी मॉइस्ट वाली बहुत पहले से ही है, तो वो क्या करेंगे, वो इन लोगों को अप्रोच करेंगे। मतलब जो लोग यहाँ भी यहाँ पे जंगलों से जिनको निकाला गया है उन लोगों के पास जाएंगे, उन लोगों के पास जाने के बाद सरकार के खिलाफ वो भी भड़काएंगे, क्योंकि उनकी खुद की आइडियोलॉजी है, वो चाहेंगे हमारा जो ग्रुप है वो बढ़ता रहे। तो मॉइस्ट यहाँ पर इसी प्रकार से बढ़ते हैं, ये यहाँ पर क्या करेंगे, इनकी आइडियोलॉजी को भी बदल देंगे, ट्राइबल पीपल को भी बताएंगे हाँ इस प्रकार से यहाँ पर ये हो रहा है, सरकार कुछ कर नहीं रही है, सरकार होनी नहीं चाहिए, तो सरकार के खिलाफ यहाँ पर ये सारी चीज़ें भड़का दी जाती हैं। प्लस यहाँ पर जो ट्राइबल पीपल हैं इनको वेपन्स वगैरह पकड़ा दिया जाता है और वेपन्स वगैरह पकड़ाने से क्या होता है, ये भी यहाँ पर इसी कैटेगरी में आ जाते हैं और ये नक्सलवाद बढ़ता हुआ चला जाता है। और फिर ये नक्सलवाद इतना खतरनाक है कि आज के टाइम पर बहुत सारे पुलिस पर्सनल्स की यहाँ पर जान चली जाती है इस पूरे इंसिडेंट के अंदर, ठीक है। तो ये आप देख पाओगे ये चीज़ें हो गई। उनके यहाँ पर जो ट्राइबल पीपल हैं उनको पैसा, जो भी यहाँ पर वेपन्स वगैरह सब प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं और नक्सलिज्म इसी प्रकार से बढ़ता रहता है। तो आज के टाइम पर इसके पीछे के आपको दो तीन चीज़ें और देखने को मिलेंगी। सबसे पहली बात, हमने यहाँ पर एक तरीके से सरकार, सरकार की बात की जा रही है कि सरकार ने उन एरियाज़ में डेवलपमेंट बहुत कम किया है। अब डेवलपमेंट बहुत कम है तो उसी प्रकार से क्या होता है, यहाँ पर जो लोग हैं वो चिड़े हुए रहते हैं कि सरकार हमारे लिए कोई काम नहीं कर रही है। अब क्या होता है, उन्हीं को मॉइस्ट अप्रोच करते हैं और उसके बाद यहाँ पर वो लोग भी क्या होता है, गवर्नमेंट के अगेंस्ट में हो जाती हैं। अब वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में होने के बाद जो मॉइस्ट हैं ये चाहते हैं कि स्टेट की पावर इनके हाथ में आ जाए, इसीलिए ये लोग हथियार उठा लेते हैं। तो ये इस प्रकार से यहाँ पर नक्सलिज्म बढ़ता हुआ चलता है। आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा। इसके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, सरकार यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप नहीं कर पा रही है या फिर उन लोगों से हम लोग सही से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, इसी वजह से यहाँ पर क्या हो रहा है, वो लोग शिकार बन जाते हैं मॉइस्ट के। ये आप लोग देख सकते हो। देन उसके बाद आज के टाइम पर क्या है, सरकार बहुत सारे इनिशिएटिव्स चला रही है हमारे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को आ, से फाइट करने के लिए। जैसे एक इनिशिएटिव है ग्रेहाउंड, इसको लगभग यहाँ पे बनाया गया था 1989 के अंदर और हम लोग इसको एंटी नक्सल फोर्स ही बोलते हैं। नक्सल के अगेंस्ट में यहाँ पर ये फोर्स लड़ती है। उसके बाद एक ऑपरेशन है ऑपरेशन ग्रीन हंट, इसकी शुरुआत 2009-10 के आसपास हुई थी। यहाँ पर भी हमने बहुत ज़्यादा मात्रा में सिक्योरिटी फोर्सेस को फैला दिया था नक्सल अफेक्टेड एरियाज़ में ताकि नक्सलिज्म को ख़त्म किया जा सके। उसके बाद हम लोग एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स प्रोग्राम चलाते हैं, इसको भी साल 2018 में लॉन्च किया गया था। यहाँ पर मेन मकसद ये रखा हमने कि जो भी ऐसे डिस्ट्रिक्ट जो कि काफ़ी पीछे हैं, जहाँ पर डेवलपमेंट वगैरह बहुत कम है, उनको अच्छे से यहाँ पर ट्रांसफॉर्म किया जाएगा एक अच्छे से एरिया के अंदर। देन उसके बाद सरकार का एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है समाधान करके, ठीक है। समाधान की फुल फॉर्म क्या है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, एस से स्मार्ट लीडरशिप, ए से एग्रेसिव स्ट्रेटजी, एम से मोटिवेशन एंड ट्रेनिंग, ए से एक्शनेबल इंटेलिजेंस, डी से dashboard base key performance indicator, उसके बाद एस से हार्नेसिंग टेक्नोलॉजी, ए से action plan for each theatre, N से नो एक्सेस टू फाइनेंसिंग। तो ये समाधान करके एक नाम है जहाँ पर एक लीडरशिप होगी, स्ट्रेटजी होगी, ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाई जाएगी, एक अच्छे से टेक्नोलॉजी दी जाएगी, जिसके माध्यम से हम लोग क्या कर सकते हैं, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से फाइट कर सकते हैं। या आप लोग को इसके बारे में ध्यान रखना है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ है। देन उसके बाद या आप लोग इंडिया का मैप देख रहे होंगे, यहाँ पर जो नक्सलिज्म से बहुत ज़्यादा अफेक्टेड एरियाज़ हैं वो ये आपको देखने को मिलेंगे। झारखंड के अंदर, झारखंड के अंदर बहुत सारे एरियाज़ ऐसे हैं जो कि लेस डेवलप्ड एरियाज़ हैं, वहाँ पर नक्सलिज्म बहुत ज़्यादा है। छत्तीसगढ़ के अंदर आपको बहुत ज़्यादा नक्सलिज्म देखने को मिलेगा, जैसे हम लोग देखते हैं सबसे ज़्यादा अटैक छत्तीसगढ़ के अंदर आपको ये देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद ये जितने भी रेड वाले एरियाज़ हैं इनको रेड कॉरिडोर बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर नक्सलिज्म बहुत ज़्यादा है। उसके बाद ऑरेंज वाले एरियाज़ यहाँ पर थोड़े से कम अफेक्टेड हैं, ग्रीन वाले एरियाज़ बहुत कम अफेक्टेड हैं। तो ये आप लोग देख पाओगे। तो नक्सलिज्म काफ़ी सारी जगह पर आज के टाइम पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर एकमात्र सोल्यूशन है सही से इंफ्रास्ट्रक्चर को, इंफ्रास्ट्रक्चर को सरकार डेवलप करे, इन लोगों से कम्युनिकेट करे। प्लस उसके बाद यहाँ पर एक सोल्यूशन मैंने आप लोगों को बता ही दिया कि गवर्नमेंट आज के टाइम पर क्या क्या इनिशिएटिव चला रही है इन लोगों को टैकल करने के लिए, ठीक है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। देन उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल। यहाँ पे बातचीत की गई है, गवर्नमेंट यहाँ पर काफ़ी प्रेशर में है, गवर्नमेंट के साथ बातचीत की जा रही है कि हम लोग जो ट्रैवल बबल पॉलिसी है इसको वापस से रिविजिट करें और आज के टाइम पर जितने भी रिस्ट्रिक्शंस लगा रखे हैं इंटरनेशनल ट्रैवल के ऊपर उसको अभी के लिए हटाया जाए। तो सबसे पहली बात आपको समझना होगा यहाँ पर ट्रैवल बबल क्या है। यहाँ पर इसको ट्रैवल बबल कह लो या फिर एयर बबल कह लो। देखो एयर बबल एक अरेंजमेंट किया गया था, एक बातचीत की गई थी आपस में कंट्रीज़ के थ्रू, जहाँ पर क्या बोला गया था, कोरोना के टाइम की बात है ये। तो यहाँ पे बोला गया कि जो एयर जो हमारी फ्लाइट्स हैं उनको सस्पेंड किया जाएगा। तो टेम्प्रेरी बेसिस पर थोड़े टाइम के लिए यहाँ पर एयर फ्लाइट, ये जो फ्लाइट्स हैं इनको सस्पेंड किया गया है पेंडेमिक की वजह से, कोरोना वायरस की वजह से।
तो इसी को हम लोग बोलते हैं एयर बबल। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो एयर बबल सिंपल सा है, एक temporary arrangement when regular air services are suspended, ठीक है। तो यहाँ पर सस्पेंड किया गया पेंडेमिक की वजह से, इस वजह से इसको हम लोग बोलते हैं एयर बबल। देन उसके बाद बोला गया आज के टाइम पर बहुत सारे लोग हैं जिनको ट्रैवल करना है और आज के टाइम पर बहुत कम फ्लाइट्स, लगभग 40 के आसपास फ्लाइट जो है हर हफ्ते चल रही हैं, जो कि यूरोपियन नेशंस जा रही हैं, ठीक है, फ्रांस के साथ यहाँ पर चल रही हैं, जर्मनी के साथ चल रही हैं। लेकिन हो क्या रहा है, यहाँ पर पैसेंजर्स काफ़ी ज़्यादा हैं, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, तो इसकी वजह से और चार्जेस भी बहुत ज़्यादा लग रहा है, तो इसकी वजह से यहाँ पर सरकार को वापस से रिव्यू करना पड़ेगा। सरकार को प्रेशर डाला जा रहा है कि आप लोग वापस से इस इंटरनेशनल ट्रैवल को रिव्यू करो और इसके रिगार्डिंग आप थोड़ी बहुत छूट प्रोवाइड करवाओ, क्योंकि ऐसे बहुत सारी परेशानियाँ हो रही हैं बहुत सारे लोगों को। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, ज़्यादा कुछ खास इन्फॉर्मेशन इसके बारे में है नहीं। देन उसके बाद आती है खास इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर आर्टिकल काफ़ी चर्चा में है, तमिलनाडु का एक स्टेटमेंट आ चुका है। पहली बात तो एक डिस्प्यूट काफ़ी चर्चा में है, वो है मुल्ला पेरियार डिस्प्यूट। एक इंपॉर्टेंट डिस्प्यूट बन चुका है हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि जीएस पेपर 2 के अंदर पॉलिटी एंड पर्सपेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ कुछ और टॉपिक्स भी हैं, सेंटर स्टेट रिलेशन आप कर सकते हो, प्लस उसके बाद यहाँ पर वाटर डिस्प्यूट करके एक टॉपिक हमारा देखने को मिलता है सिलेबस के अंदर, उन सभी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बातचीत की गई है, तो तमिलनाडु यहाँ पर यह बोलता है कि देखो जो मुल्ला पेरियार डैम है ये बिल्कुल सेफ है। अब इसको लेकर काफ़ी विवाद चल रहा है, बहुत लंबे समय से ये एक तरीके से लड़ाइयाँ चल रही हैं तमिलनाडु और केरला के बीच में। इसको हम लोग समझेंगे। पहले मैं आपको इसका बैकग्राउंड समझाता हूँ, ये डिस्प्यूट समझाता हूँ, देन उसके बाद इस आर्टिकल को आप लोग अपने आप ही अच्छे से समझ पाओगे। पहले हमें समझना होगा ये डिस्प्यूट आखिरकार क्या है। ये एक डैम को लेकर डिस्प्यूट है, ये तो आप लोगों को समझ में आ चुका होगा, जिस डैम का नाम है मुल्ला पेरियार। मुल्ला पेरियार नाम क्यों रखा गया है? क्योंकि यहाँ पर दो रिवर हैं, एक मुल्लियार और एक पेरियार, उसके कॉन्फ्लुएंस पर यह डैम बना हुआ है, ऐसे जोड़े पर आप लोग इसको ध्यान रख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर खास बात क्या है, ये जो डैम है ये कौन से एरिया के अंदर है? ये डैम केरला के अंदर आपको देखने को मिलेगा, लेकिन इस डैम को ऑपरेट कौन करता है? तमिलनाडु। ऑपरेट करने का मतलब यह है इस डैम का पानी कौन इस्तेमाल करेगा? तमिलनाडु इस्तेमाल करेगा। क्या केरला नहीं इस्तेमाल कर सकता? तो बिल्कुल नहीं इस्तेमाल कर सकता। कहोगे ये क्या बात है? यही तो बात है कि जो ये डैम है ये केरला के अंदर है, लेकिन इसका यूज़ पूरा तमिलनाडु करेगा। तो ऐसा कैसे हुआ? ऐसा इसलिए हुआ था, लगभग आप कह सकते हो 1895 के आसपास लगभग एक एग्रीमेंट किया था। ब्रिटिशर्स ने क्या करा, ये जो डैम है ये केरला के अंदर डैम बनाया जिसका नाम मुल्लापेरियार डैम है, और ये जो डैम है इसको लीज पर दे दिया तमिलनाडु को, मतलब किराए पर दे दिया। अब एक का क्वेश्चन होगा आपका, कितने साल के लिए किराए पर दिया गया? तो लगभग ट्रिपल नाइन ईयर के लिए, लगभग आप कह सकते हो अप्रॉक्स एक हज़ार साल के लिए यहाँ पर तमिलनाडु को लीज पर दे दिया, रेंट पर दे दिया है, ठीक है। और अभी यहाँ पर 1895 के आसपास इसको बनाया गया। ये जो डैम है इसको लगभग 126 साल हो चुके हैं, 126 साल पुराना ये पूरा बांध बना हुआ है, और आज के टाइम पर इतना पुराना होने की वजह से काफ़ी सारे क्रैक हैं, काफ़ी कमज़ोर है। इन्हीं सब चीज़ों की वजह से केरला ये मुद्दा उठाता है। केरला ये कहता है यार ये डैम हमारे पास लोकेटेड है, हमारे इदुक्की डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और इस पर क्रैक लग चुके हैं, सौ साल पुराना हो चुका है। अगर यहाँ पर पानी का लेवल बढ़ाओगे तो इससे डैम टूटेगा, डैम टूटेगा तो हमारा जो इदुक्की डिस्ट्रिक्ट है वो बह जाएगा। केरला ऑलरेडी काफ़ी सारे फ्लड वगैरह से सफ़र करता रहता है, तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई थी। लेकिन तमिलनाडु बोलता है नहीं, हम लोग तो जो पानी का लेवल है वो इतना ही रखने वाले हैं। तो ऐसा यहाँ पर बोला गया 142 फीट रखने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर बोला जा रहा है कि भाई 139 फीट रख लो, थोड़ा सा कम कर लो। तमिलनाडु बोलता है नहीं, हम लोग इतना ही रखेंगे, क्योंकि अगर हम लोग थोड़ा सा पानी कम रखेंगे इस डैम के अंदर तो तमिलनाडु के बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनको पानी नहीं मिल पाएगा। इसी प्रकार से डिस्प्यूट चल रहा है और केरला अपने चक्कर में है। केरला यहाँ पर अपना कंसर्न दिखा रहा है कि यार अगर ये डैम टूटा तो इससे बर्बादी तो हमारे यहाँ होगी ना। तो ये डिस्प्यूट चलता रहता है। ये सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बनाई थी साल 2014 में, उस कमेटी को वापस से अभी जगाया गया है। वो सॉरी थी ना कमेटी, <laughs> कमेटी को वापस से जगाया गया, बोला कि भाई आप डिसाइड करो कितना वाटर का लेवल रखना है, क्योंकि इससे काफ़ी डिस्प्यूट बढ़ चुका है। नाउ अब ये सारी चीज़ें हुई अलग, अभी डिसाइड हो रहा है कितना वाटर का लेवल रखना है, उसके बारे में डिसीजन चल रहा है। लेकिन दूसरी तरफ आप ये देख पाओगे तमिलनाडु ने एक स्टेटमेंट दिया है कि जो मुल्लापेरियार डैम है वो बिल्कुल सेफ है, हम लोगों ने एक तरीके से सही से एनालिसिस कर लिया है, सही से स्टडी कर चुके हैं। स्टडी करने के बाद पता चलता है Mullaperiyar dam is hydrologically safe and seismically safe. कोई भूकंप वगैरह आता है तब भी यहाँ पर ये डैम डैम सेफ रहने वाला है, ऐसा स्टेटमेंट निकल कर आया है तमिलनाडु की तरफ से। इसके बारे में आप लोग यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। आई होप आपको सब चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। जितना भी मैंने डिस्प्यूट समझाया है ना वो आपको लिखित में मैंने यहाँ पर दे दिया है। Article GS paper three disaster management के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख पाओगे मैंने डिस्प्यूट के बारे में समझाया, डैम कहाँ पर लोकेटेड है तब, और उसके बाद तमिलनाडु उसको ऑपरेट करता है, प्लस मैंने डैम के बारे में बताया और मुल्लापेरियार डैम के बारे में बताया। नाउ एक चीज़ और ध्यान रखना, ये जो डैम है ये पेरियार रिवर पर लोकेटेड है, तो रिवर के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। पेरियार रिवर एक बहुत लंबी नदी है केरला के अंदर, लगभग 244 किलोमीटर्स के आसपास की इसकी लेंथ है और इस पेरियार रिवर को हम लोग लाइफ लाइन ऑफ केरला भी बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पर इस पेरियार रिवर कहाँ से निकलती है, तो वेस्टर्न घाट्स में शिवगिरी हिल से ये निकलती है और उसके बाद यहाँ पर ये बहती हुई तमिलनाडु से पेरियार नेशनल पार्क से बहती हुई निकलती है। उसके बाद आज के टाइम पर इस नदी की बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, सहायक नदियाँ हैं, जैसे कि मुथिरा पूजा, मुलैयार और चेरुथोई, और उसके बाद यहाँ पर पेरिन जकुत्तीन। तो यहाँ पर इनके नाम आप लोग एक इसके बारे में आइडिया रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बन सकता है प्रीलिम्स में क्वेश्चन। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ यहाँ पे आता है नेक्स्ट आर्टिकल। अभी आपको मालूम होगा कोप 26 का समिट चल रहा है, सी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 का। ये समिट कहाँ पे हुआ है? ग्लासगो के अंदर। इसको ख़त्म फ्राइडे में ही हो जाना था, लेकिन सैटरडे तो इसको बढ़ाया गया। इस समिट को एक्स्ट्रा टाइम में रन किया गया। क्यों? क्योंकि अभी भी एग्रीमेंट सही से नहीं हो पा रहा है कंट्रीज़ के बीच में, खासकर फंड को लेकर एग्रीमेंट नहीं हो पा रहा है। ये फंड का डिस्प्यूट क्या है मैं आप लोगों को समझाता हूँ। देखो कोप 26 के समिट के बारे में मैंने आप लोगों को काफ़ी बार पढ़ाया है, क्या क्या डिस्कशन हुआ है कि किस प्रकार से हम लोग क्लाइमेट चेंज से टैकल करेंगे। भारत यहाँ पर 2070 तक कार्बन न्यूट्रलिटी की तरफ बढ़ेगा, हम लोग पोल्यूशन को 2070 तक खत्म करने वाले हैं। ये सारे स्टेटमेंट हम लोगों ने इस समिट के अंदर दिए। ये समिट कहाँ पे हुआ है? ग्लासगो स्कॉटलैंड के अंदर। नाउ एक क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर मैं यही पूछूंगा और इसके बारे में मैंने आपको कल भी बताया था। नाउ ये जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ है, ये अभी जो कॉन्फ्रेंस हुआ है ये छब्बीसवां हुआ था, ठीक है।
इसके बाद सत्ताईसवां वाला एडिशन मतलब साल 2022 वाला एडिशन कहाँ पर होगा, प्लस अट्ठाईसवां वाला एडिशन साल 2000 लगभग आप कह सकते हो तेईस वाला एडिशन वो कहाँ पर होगा, ये आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। कल ही मैंने आप लोगों को इसके बारे में एक इन्फॉर्मेशन दी थी बिल्कुल फ्रंट पेज पर, आपको याद होगा, ठीक है। अब क्या है यहाँ पर, ये हमने डिस्कस किया। अभी इशू क्या है, मतलब इस मीटिंग को क्यों बढ़ाया गया, आखिरकार इस मीटिंग को फ्राइडे में खत्म हो जाना था, संडे में हमने इसको एक्स्ट्रा टाइम दिया। क्यों दिया? क्योंकि सही से एग्रीमेंट नहीं हो पा रहा है कंट्रीज के बीच में, खासकर फंड को लेकर। यहाँ पर जो डेवलपिंग कंट्रीज है, खासकर सुनना ध्यान से, आईएनजी लगा रहा हूँ लास्ट में, और दूसरी जो है डेवलप्ड कंट्रीज है जहाँ पे लास्ट में ईडी लगाए। डेवलप्ड कंट्रीज जैसे कि यूएस हो गया, प्लस यूरोपियन यूनियन कंट्रीज हो गई, और भी बहुत सारी बड़ी बड़ी कंट्रीज़, काफ़ी रिचर कंट्रीज़ है जिन्होंने काफ़ी हद तक यहाँ पर पैसा कमा लिया है। आज के टाइम पर सिचुएशन वहाँ पे काफ़ी अच्छी है, उन्होंने अपने प्रीवियस अपने इतिहास में काफ़ी पोल्यूशन किया है, ठीक है। इंडस्ट्रियलाइजेशन के टाइम पर उन्होंने काफ़ी पोल्यूशन किया, कार्बन एमिशन किया, देन उसके बाद आज के टाइम पर वो लोग डेवलप हो पाए। लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं जैसे कि इंडिया हो गया, चाइना हो गया, वो आज के टाइम पर भी पोल्यूशन कर रही हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग डेवलप्ड की तरफ बढ़ रहे हैं, इसी वजह से हम लोग को पोल्यूशन करना पड़ रहा है। इसके ऑल्टरनेटिव पर जाना है तो इसके लिए लगेगा काफ़ी बड़ा खर्चा, तो उस खर्चे को खर्च करने के लिए यहाँ पर पैसा चाहिए। और हम लोग अपनी इकॉनमी के ऊपर ध्यान दें या ऑल्टरनेटिव के ऊपर ध्यान दें। अगर ऑल्टरनेटिव के ऊपर ध्यान देते हैं ज़्यादा, क्योंकि आज के टाइम पर हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर डेफिनेटली फोकस कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, अगर पूरी तरह से फोकस करेंगे तो इधर की साइड फैक्ट्रीज वगैरह काफ़ी वीकन हो जाएंगी, इससे काफ़ी नुकसान होता हुआ नजर आएगा और इकॉनमी वगैरह काफ़ी डाउन होगी। इसी वजह से इंडिया ने डिमांड करा कि जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं इनको पैसा प्रोवाइड करवाना है, हंड्रेड बिलियन डॉलर एनुअली यहाँ पर पैसा देना है डेवलपिंग कंट्रीज़ को, ताकि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो इस क्लाइमेट चेंज से लड़ सकें। लेकिन जो डेवलप्ड कंट्रीज़ है वो रेडी नहीं हो पा रही हैं, तो इसी वजह से जो अग्रीमेंट है वो अभी तक सेटल नहीं हो पाया है। इसी चीज़ को लेकर ये डिस्कशन आगे भी रहा और अभी इसी वजह से इसको एक्स्ट्रा टाइम दिया गया है। अभी भी यहाँ पर आप कह सकते हो जो कंट्रीज़ हैं, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ है वो अभी भी यहाँ पर इसी पॉइंट पर स्टिक कर चुकी हैं फंड को लेकर। अभी यहाँ पर फंड को लेकर बातचीत चल रही है, देखेंगे आने वाले टाइम पर क्या हम लोग को ये सोल्यूशन निकल कर आता है इसको लेकर। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। हमने इसके बारे में डिस्कशन किया है टू द पॉइंट और वही सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर बात करता है stop misleading ad on crypto. यहाँ पर सरकार हमारी बोलती है, सरकार क्या जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है मोदी जी, उन्होंने सैटरडे में एक मीटिंग को चेयर किया और उस मीटिंग को चेयर करते हुए बोलते हैं आज के टाइम पर क्रिप्टो करेंसी का काफ़ी सारा एडवर्टीजमेंट देखने को मिलेगा, एडवर्टाइज देखने को मिलेगा। अब एडवर्टीजमेंट हो रहा है तो डेफिनेटली क्रिप्टो करेंसी को प्रमोट किया जा रहा है। तो सरकार ये बोलती है क्रिप्टो करेंसी के रिगार्डिंग आप मिसलीड एड प्रोवाइड करवा रहे हो कि आप पैसा इन्वेस्ट करो, आपका पैसा काफ़ी हद तक यहाँ पर अमाउंट बहुत ज़्यादा होने वाला है, तो इससे यहाँ पर यूथ भटकेगा, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी के ऊपर कोई भी रेगुलेटरी बॉडी नहीं है। सरकार इसको लेकर एक स्टेप उठा रही है कि देखो रेगुलेटरी बॉडी नहीं है, इसी वजह से यहाँ पर आप लोग यहाँ पर मिसलीड एड्स दिखा रहे हो क्रिप्टो को लेकर, उसको अभी रोकना चाहिए। तो सरकार का ये स्टेटमेंट देखने को मिला।
आने वाले टाइम पर हम लोग देखेंगे क्या वाकई में इसको रोका जाएगा क्या, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट सॉरी अभी क्या हुआ, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने आपको मालूम होगा पहले क्रिप्टो करेंसी को बैन भी किया कि हम लोग क्रिप्टो करेंसी को अलाउ नहीं करेंगे, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी के ऊपर कोई भी रेगुलेटरी बॉडी नहीं है। रेगुलेटरी बॉडी का मतलब यह है कि जैसे भारत के अंदर सारे बैंक है, कमर्शियल बैंक आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो, एच डी एफ सी हो या सारे बैंक्स हो, इन सब के ऊपर एक रेगुलेटरी बॉडी, एक कंट्रोल है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। उसी प्रकार से सभी कंट्रीज़ के अंदर कुछ ना कुछ होता है, एक रेगुलेटरी बॉडी होती है, लेकिन क्रिप्टो करेंसी के ऊपर कोई भी रेगुलेटरी बॉडी नहीं है। इसकी माइनिंग हो रही है, इसको निकाला जा रहा है, ठीक है। तो क्या है यहाँ पर इसी चीज़ को देखते हुए इसको, इसके ऊपर जो भी एड्स वगैरह हैं इसको रोकने की बातचीत की है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, इसके बारे में आप लोग को ध्यान रखना है। नाउ मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ क्रिप्टो करेंसी के बारे में जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए, और इनफैक्ट आपको पता भी होगा, पहले भी हम लोग काफ़ी बार पढ़ चुके हैं, मैंने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर सेंड कर रखी है। क्रिप्टो करेंसी एक डिजिटल मनी आपको देखने को मिलती है। क्रिप्टो करेंसी के अंदर आपको बहुत सारे अलग अलग करेंसीज देखने को मिलती हैं, जैसे कि बिटकॉइन हो गया, एथेरियम हो गया, उसके बाद लाइट कॉइन, रिपल, अलग अलग प्रकार की आपको क्रिप्टो करेंसीज देखने को मिलती हैं। यहाँ पर क्या होता है, जो क्रिप्टो करेंसी है इसके अंदर आ, मतलब कैसे बन रही है, इसके अंदर हम लोग ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी करते हैं। प्लस आज के टाइम पर इसकी माइनिंग होती है, बड़े बड़े कंप्यूटर्स को सेटअप किया जाता है, कंप्यूटर सेटअप करने के बाद यहाँ पर इसकी माइनिंग की जाती है, प्रोग्रामिंग को सॉल्व किया जाता है, चौबीस चौबीस घंटे तक प्रोग्रामिंग चलती रहती है, उसके बाद जाकर यहाँ पर एक क्रिप्टो करेंसी निकल कर आती है। आज के टाइम पर इस करेंसी की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है और यहाँ पर आप यह कह सकते हो कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। यहाँ पर क्या है, इसका इस्तेमाल किया जा सकता है एज अ फंड। तो यहाँ पर क्या है ना कि आपके पास कोई फिजिकल वैल्यू नहीं है, कोई फिजिकल मनी, पेपर मनी या फिर कोई कॉइन नहीं आएगा आपके पास। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक डिजिटल वैल्यू है जिसका वॉलेट में जो मतलब कि जिसका वैल्यू आपके वॉलेट के अंदर ये दिखाएगा, ठीक है। तो अभी क्या है ना, यहाँ पर इसके ऊपर कोई भी बॉडी नहीं है जो कि इसको रेगुलेट करती हो, तो सबसे बड़ी दिक्कत इसकी यही है। उसके बाद क्या है, आज के टाइम पर इन क्रिप्टो करेंसी से फंडिंग वगैरह बढ़ सकती है, टेररिज्म वगैरह को या फिर मनी लॉन्ड्रिंग, पैसे को आप ब्लैक मनी से वाइट मनी में कन्वर्ट कर सकते हो, टेरर फाइनेंसिंग कर सकते हो, तो इस प्रकार की सिचुएशन काफ़ी बढ़ सकती है। तो इन चीज़ों को देखते हुए प्राइम मिनिस्टर ने बोला है कि यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी के रिगार्डिंग जो भी एडवर्टीजमेंट है इसके ऊपर एक रोक लगनी चाहिए। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट आर्टिकल में बातचीत की गई है। अभी यहाँ पे क्या हुआ, हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने यूएस के लॉ मेकर से बातचीत करी है और अभी यहाँ पर क्या होने वाला है, दिसंबर में हम लोग एस फोर हंड्रेड सिस्टम को परचेज कर रहे हैं, मतलब परचेज ऑलरेडी कर चुके हैं इसको डील, इसकी जो डील है वो बहुत पहले हो चुकी थी, लेकिन अब क्या है, ये जो एस फोर हंड्रेड सिस्टम है ये भारत के अंदर आएंगे तो इससे डर यह है कि यूएस हमारे ऊपर कहीं ना कहीं काटसा के सैंक्शंस ना लगा दे। इस आर्टिकल को काफ़ी डिटेल में आगे कवर किया गया है, कहाँ पर, फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन पर, तो वहाँ पे हम लोग काफ़ी डिटेल में समझेंगे क्या है S four hundred deal system, आज के टाइम पर भारत को क्यों ज़रूरी है, अभी तक यूएसए किस किस के ऊपर सैंक्शन लगा चुका है, प्लस भारत को डर क्या है, भारत के ऊपर पॉसिबिलिटी है सैंक्शन लगने की, तो सब कुछ डिस्कशन आगे हम लोग करने वाले हैं, इसके बारे में थोड़ा सा वेट करो।
आगे बढ़ेंगे, उसके बाद नेक्स्ट पेज पर यहाँ पे आर्टिकल चर्चा में है, लगभग अभी 20 इंडियन फिशरमैन को रिलीज़ किया गया है पाकिस्तान के थ्रू, मतलब कि रिलीज़ क्या किया गया है, आज वो रिलीज़ कर देगा। तो पाकिस्तान आज लगभग 20 मछुआरों को रिलीज़ करेगा, लेकिन यहाँ पर ये नंबर बहुत ज़्यादा है। अगर हम देखें आ, मतलब कि जिन लोगों को अरेस्ट कर रखा है इन्होंने, वो बहुत ज़्यादा है। अभी रिलीज़ यहाँ पे बहुत कम लोगों को कर रहे हैं। क्यों, क्या होता है ना, मैंने आपको काफ़ी बार समझा रखा है, जैसे भारत और श्रीलंका के बीच में मछुआरों को लेकर एक डिस्प्यूट होता है, उसी प्रकार से पाकिस्तान और इंडिया के बीच में मछुआरों को लेकर एक डिस्प्यूट होता है। मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। जैसे मान लो यहाँ पर ये एग्जाम्पल लेता हूँ, गुजरात वाला एरिया हो गया, ठीक है, इस वाले एरिया के इधर की साइड आपको पाकिस्तान देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको ये समुद्र देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्या होता है, बहुत सारे मछुआरे एक तरीके से फिशिंग करने जाते हैं ताकि वो लोग अपना जीवन व्यतीत कर सकें। तो यहाँ पर फिशिंग करते करते वो इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री को क्रॉस करके पाकिस्तान की टेरिटरी में घुस जाते हैं। अब उनको कोई पता वता तो है नहीं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर उनके पास कोई ऐसा डिवाइस वगैरह भी नहीं है, तो वो पाकिस्तान की टेरिटरी में घुस जाते हैं। अब क्या होता है, वहाँ पे जो पाकिस्तान की फोर्स है, जिसको हम लोग पाकिस्तान मैरी मैरीन सिक्योरिटी एजेंसी बोलते हैं, वो लोग यहाँ पर इनको पकड़ लेते हैं, कभी-कभी गोली भी मार देते हैं। अभी आपने देखा एक व्यक्ति को गोली मारी गई थी, एक मछुआरे को, छह लोगों को अरेस्ट किया गया। तो लगभग एक हफ्ते बाद ही अब पाकिस्तान यहाँ पर बीस मछुआरों को रिलीज़ भी कर रहा है यहाँ से, ये आप लोग देख पाओगे। तो इसी प्रकार से डिस्प्यूट ये देखने को मिलता है, ठीक है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। तो अब क्या है, ये इनको रिलीज़ किया जाएगा, प्लस भारत ने यहाँ पर और भी चीज़ों की डिमांड की है। भारत ने यहाँ पर देखो बोला है, लगभग अभी यहाँ पर पाकिस्तान के पास 376 फिशरमैन है, ठीक है, 376 फिशरमैन वहाँ पर कस्टडी में है। इसमें से जो 20 फिशरमैन है ये आज रिलीज़ कर दिए जाएंगे, आज भारत के पास आ जाएंगे। और साथ ही साथ आज के टाइम पर पाकिस्तान के पास हमारी 1200 बोट भी हैं, ठीक है, ये जो वो वाली बोट है जो कि इन मछुआरों ने इस्तेमाल किया था। और इन 1200 बोट की पता है कॉस्ट क्या है, हर एक बोट की 50 लाख रुपए कॉस्ट है, लगभग अप्रॉक्स 600 करोड़ रुपए का जो सामान है हमारा वो पाकिस्तान के पास पड़ा हुआ है। तो इन बोट्स को जल्द से जल्द रिलीज़ किया जाए, इसके ऊपर भी सरकार को काम करना चाहिए, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट देखने को मिला है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, काफ़ी बार हमने डिस्कशन किया है तो मैंने आपको एक आइडिया यहाँ पर दे दिया। उसके बाद ये जो आप पिक्चर देख पा रहे होंगे, काफ़ी यहाँ पर ब्यूटीफुल सा पिक्चर है, जो कैमल्स वगैरह है, यहाँ पर ऊँट है, इनको ले जाया जा रहा है कहाँ पर, पुष्कर फेयर के अंदर। देखो राजस्थान के अंदर एक पुष्कर फेयर होता है, पुष्कर मेला लगता है, उस मेला के बारे में जान लो, आपसे प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर पुष्कर कैमल फेयर क्या होता है, देखो यह क्या होता है, पुष्कर राजस्थान की एक छोटा सा टाउन है पुष्कर, वहाँ पर ऊँटों का एक मेला लगता है, ठीक है, एक फेयर लगता है, आप इसको देख सकते हो। पुष्कर कैमल फेयर की स्टार्टिंग, इसकी शुरुआत यहाँ पर होती है ताकि जो लोकल कैमल यहाँ पर लोकल कैमल्स होते हैं, जो कैटल ट्रेडर्स होते हैं, कैमल ट्रेडर हो गए, लोकल ट्रेडर हो गए, ये सब आए, ठीक है, बिजनेस मीटिंग के लिए आएँ, आपस में बातचीत करें। और ये सब ये सब जो पूरा फेस्टिवल होता है ये कार्तिक पूर्णिमा फेस्टि-, फेस्टिवल के तौर पर यहाँ पर ये देखा देखा जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के टाइम पर इसको सेलिब्रेट किया जाता है, आप एक तरीके से ये कह सकते हो। नाउ पुष्कर जो एक छोटा सा टाउन है, यहाँ पर बहुत सारे टेम्पल्स आपको देखने को मिलेंगे। और बोला यह जाता है पुष्कर पूरे दुनिया में एक ऐसी जगह है जहाँ पर एक मंदिर आपको देखने को मिलेगा जो कि हिंदू गॉड ब्रह्मा जी को डेडिकेट किया गया है, क्योंकि ब्रह्मा जी यहाँ पर क्रिएटर ऑफ वर्ल्ड के तौर पर जाने जाते हैं कि दुनिया को क्रिएट करने वाले ब्रह्मा जी हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग यहाँ पर एक आइडिया रख सकते हो। देन उसके बाद आगे बढ़ेंगे और क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो उसके बाद पेज नंबर 11 पर आपको कोई भी ऐसा आर्टिकल इंपॉर्टेंट देखने को नहीं मिलेगा।
सारे स्टेटमेंट वाइज चर्चा हो रही है, इनको आप लोग यहाँ पर स्किप कर सकते हो, ज़्यादा कुछ खास चीज़ें हैं नहीं। उसके बाद आएंगे डायरेक्टली पेज नंबर 12 के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन। देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पे एक आर्टिकल है जिसमें चर्चा हुई है बेलारूस और पोलैंड के डिस्प्यूट के बारे में। आपको मालूम होगा कल मैंने आपको काफ़ी डिटेल में ये आर्टिकल समझाया था, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा स्ट्रक्चर बना के समझाता हूँ। मान लो यहाँ पर क्या है बेलारूस, ठीक है, चलो यहाँ पर स्ट्रक्चर बना के समझाते हैं। मान लो यहाँ पर क्या है रशिया, मैप बना रहा हूँ मैं, मैप, ठीक है। रशिया हो गया, रशिया के नीचे चाइना हो गया, ठीक है, रशिया के नीचे खैर मंगोलिया हो गया, मंगोलिया के नीचे आपको चाइना देखने को मिल जाएगा, चाइना के नीचे नेपाल, देन उसके बाद इंडिया, है ना। ऐसा मैप को थोड़ा सा हम लोग इमेजिन करते हैं ताकि हम लोग चीज़ों को अच्छे से समझ पाएँ। इस वजह से मैं कहता हूँ मैप को देखते रहा करो, मैप देखोगे ना तो ऐसी चीज़ें याद रहती हैं। जैसे मैंने अभी यहाँ पर बोला तो मुझे चीज़ें मैं काफ़ी बार मैप देख लेता हूँ, आप लोगों को देखने से पहले भी देख लेता हूँ क्या क्या कंट्रीज़ आप लोगों को देनी है आज, उसके बारे में मैं यहाँ पर मैप देख लेता हूँ। तो आप लोग भी देखा करो, काफ़ी हद तक चीज़ें डेवलप हो जाएंगी माइंड में कि यहाँ पर ये कंट्री कहाँ पर है। जैसे ही आप नाम सुनोगे न्यूज़ के अंदर तुरंत याद आ जाएगा। तो रशिया यहाँ पर देखने को मिलेगा। रशिया के साथ बात करते हैं बेलारूस की, तो मान लो यहाँ पर पहली बात पोलैंड, आपको यहाँ पर यूरोप के अंदर ये पोलैंड देखने को मिलेगा। पोलैंड के इधर यहाँ पर आपको बेलारूस देखने को मिलेगा। पोलैंड और बेलारूस दोनों कंट्रीज़ के जो बॉर्डर हैं वो आपस में शेयर होते हैं, ठीक है। यहाँ पर इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में एक बॉर्डर है। अब इसके नीचे आप यूरोपियन यूनियन के नीचे पूरा आप देख पाओगे, पूरा हमारा एक तरीके से अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, ठीक है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में जो सबसे पहली वाली लाइन आती है वो कौन सी आती है, मोरक्को आता है। मोरक्को, अल्जीरिया, तुनिशिया, लीबिया और इजिप्ट, ये आपको कंट्रीज़ देखने को मिलती हैं अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर, है ना। अब क्या है ना कि इन कंट्रीज़ में काफ़ी सारे डिस्प्यूट हुए, सीरिया के अंदर डिस्प्यूट हुआ, तो इससे क्या हुआ, जो लोग हैं वो यहाँ पर निकले। लोग आज के टाइम पर, पहले मैं आपको डिस्प्यूट के बारे में समझाता हूँ, चर्चा किस बात की हो रही है। आज के टाइम पर बहुत सारे रेफ्यूजीज जो शरणार्थी हैं वो बेलारूस के बॉर्डर पर खड़े हैं, बेलारूस के बॉर्डर पर खड़कर लड़ रहे हैं और इस बॉर्डर को तोड़ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम लोग को यूरोपियन यूनियन के अंदर एंट्री चाहिए, हम लोग यूरोपियन यूनियन में रहना चाहते हैं। अब यूरोपियन यूनियन के अंदर अगर यहाँ पर माइग्रेंट्स बढ़ जाते हैं या रेफ्यूजीज बढ़ सकते हैं तो इससे क्राइसिस काफ़ी बढ़ेगा। किसी भी कंट्री के अंदर अगर माइग्रेंट्स बढ़ते हैं तो उससे दिक्कत काफ़ी बढ़ जाती है, चाहे वो इकॉनमी प्रॉब्लम्स हो, चाहे वो और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो। तो इससे यहाँ पर फोकस ये रखा जा रहा है यूरोपियन यूनियन काफ़ी हद तक टूटता हुआ नजर आएगा, ठीक है। अब यह है कि यहाँ पर जो लड़ रहे हैं लोग ये कौन कौन है, ये सारे आपको रेफ्यूजीज देखने को मिलेंगे। कहाँ से, अल्जीरिया, लीबिया, सीरिया, इन सब के अंदर जो कंट्रीज़ के अंदर काफ़ी सारी वॉर्स वगैरह चलती हैं, उसकी वजह से लोग यहाँ पर ये शरण लेने जा रहे हैं यूरोप यूरोप के अंदर, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। तो अब आपका क्वेश्चन होगा, ये लोग यहाँ पर बेलारूस के बॉर्डर पर पहुंचे कैसे, और आज के टाइम पर बेलारूस कह भी रहा है भाई जाओ बॉर्डर पर, बॉर्डर को तोड़ो और यूरोप के अंदर एंट्री लो। लेकिन इधर पोलैंड की फोर्सेस खड़ी हैं, हजारों की कगार में बहुत सारी फोर्सेस खड़ी हैं जो कि रोकने के लिए खड़ी हैं, लेकिन वो गोली भी नहीं चला सकते। अगर गोली चलाते हैं तो उससे ह्यूमन राइट वायलेशन होगा, है ना। अब क्या है, ये लोग पोलैंड पे मतलब बेलारूस के बॉर्डर पर पहुंचे कैसे, तो रशिया का बहुत बड़ा रोल है। रशिया और बेलारूस दोनों भाई भाई कह सकते हो, दोनों बहुत ज़्यादा करीबी हैं, ठीक है। बेलारूस का तो जो प्रेसिडेंट है वो अलेक्जेंडर लुकाशेंको, रशिया के यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन। दोनों के रिलेशन बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। इनफैक्ट पॉसिबिलिटी यह है कि रिपोर्ट्स बताती हैं कि बेलारूस आने वाले टाइम पर रशिया के साथ मिल जाए, ठीक है, तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है। तो यहाँ पर ये लोग पहुँचे कैसे, इसके पीछे का रीज़न ये है कि रशिया ने इनको लोगों को बुलाया यहाँ तक, यहाँ से बुलाया यहाँ पर, और फिर उसके बाद यहाँ से पहुँचाया बेलारूस के अंदर। अब बेलारूस के बॉर्डर पर पहुँचे हैं लोग, यहाँ पर ये डिमांड कर रहे हैं कि यूरोप के अंदर हम लोग को एंट्री चाहिए, इसी वजह से ये डिस्प्यूट देखने को मिल रहा है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है, ठीक है, ये क्या क्या एग्जैक्टली चल रहा है, ठीक है। अब क्या है, यहाँ पर बोला गया पुतिन के थ्रू, यहाँ पर जो व्लादिमीर पुतिन है इनके थ्रू एक स्टेटमेंट दिया गया है कि जो ये पूरा डिस्प्यूट क्लियर हो रहा है, ये जो माइग्रेंट क्राइसिस निकल रहे हैं, इसका कॉज बेलारूस नहीं है। व्लादिमीर पुतिन सपोर्ट कर रहे हैं बेलारूस को, बेलारूस नहीं है, क्योंकि बेलारूस यहाँ पर रशिया का बहुत ज़्यादा करीबी है, इस वजह से सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो रशिया एक तरीके से बेलारूस को सपोर्ट करते हुए कह रहा है बेलारूस इसका जिम्मेदार नहीं है, इसका जिम्मेदार है वेस्टर्न कंट्रीज़, ठीक है। ये ऐसा यहाँ पर रशिया का स्टेटमेंट है। जो बेलारूस पोलैंड पूरा का पूरा बॉर्डर डिस्प्यूट क्रिएट हुआ है आज के टाइम पर, बहुत सारी वॉर्स के ऊपर बातचीत की जा रही है, इराक के अंदर वॉर्स हुए हैं, जो अफगानिस्तान के अंदर वॉर्स हुए हैं, इन सब के ऊपर जो रीज़न है, जो भी यहाँ पर इन कंट्रीज़ के अंदर वॉर हुए हैं, वो वेस्टर्न कंट्रीज़ यहाँ पर इसके पीछे का रीज़न वेस्टर्न कंट्रीज़ है, वेस्टर्न कंट्रीज़ ने यहाँ पर ये सारी वॉर क्रिएट करी है, इसके पीछे का रीज़न बेलारूस नहीं है, तो ये सपोर्ट कर रहे हैं आज के टाइम पर, ठीक है। तो ये यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा क्या है एग्जैक्टली। और मैंने आपको बताया माइग्रेंट वर्कर्स के बारे में, वही सारी यहाँ पर चर्चा हो रही है कि अगर किसी को भी गोली मार दी गई तो उससे क्या होगा, यहाँ पर ह्यूमन राइट वायलेशन होगा, इसी वजह से। और रशिया का मेन फोकस यह है कि हम लोग यूरोप यूरोप यूनियन को पूरा तोड़ दें, इस यूरोपियन यूनियन को पूरा तोड़ दें, यही मेन फोकस आज के टाइम पर रशिया रख रहा है। और इसी चक्कर में आज के टाइम पर बेलारूस के साथ यहाँ पर ये बातचीत चल रही है। आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर हो चुका है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट पेज पर आएंगे, यहाँ पर बात की गई है पेज नंबर थर्टीन के ऊपर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक आर्टिकल है, एक ही आर्टिकल है जिसको हम डिस्कस करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है। बात की गई है ब्लैक होल के बारे में, आपको समझाऊंगा ब्लैक होल क्या होता है, डोंट वरी, एक एक चीज़ क्लियर हो जाएगी। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है साइंस एंड टेक के पर्सपेक्टिव से, साइंस एंड टेक आता है हमारा जीएस पेपर थ्री के अंदर। देखो 2019 के अंदर एक ब्लैक होल की मैच इमेज को कैप्चर किया गया था कि हाँ भाई ये ब्लैक होल है, लेकिन अब बोला जा रहा है क्या ये वाकई में ब्लैक होल था, जो कि ई ई एच टी ने इमेज जो कैप्चर करी थी, क्या वो वाकई में ब्लैक होल था? ई एच टी क्या है? यह इवेंट होराइजन टेलीस्कोप, एक टेलीस्कोप की मदद से ब्लैक होल की इमेज को कैप्चर किया गया था 2019 के अंदर। तो अब बोला यह जा रहा है क्या वो वाकई में ब्लैक होल है या फिर वो कुछ और है, ठीक है। तो हम लोग डिस्कस करेंगे क्या बोला जा रहा है। तो बहुत सारी पॉसिबिलिटी यहाँ पर बताती है कि वो एक ग्रेविटोमैग्नेटिक मोनोपोल है, ना कि ब्लैक होल है। तो डिस्कस करेंगे आखिरकार ये क्या-क्या चीज़ें हैं, ये नेकेड सिंगुलैरिटी क्या होता है, ब्लैक होल क्या होता है, ये सारी चीज़ें आप लोग को जानने को मिलेंगे। लेकिन उससे पहले इस पिक्चर में आपको काफ़ी सारी चीज़ों को कवर करना होगा। साल 2019 की बात है, एक हमारे पास टेलीस्कोप है इवेंट होराइजन टेलीस्कोप। इसके ग्रुप ने यहाँ पर एक इमेज को कैप्चर किया है और वो इमेज थी सुपरमैसिव ब्लैक होल की। वो जो ब्लैक होल है वो यहाँ पर एम एटी सेवन गैलेक्सी से बिलोंग करता है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। एम एटी सेवन गैलेक्सी अलग है, बहुत सारी गैलेक्सीज आप लोग को देखने को मिलती हैं। जैसे आज के टाइम पर हम लोग जो रहते हैं वो कौन सी गैलेक्सी में रहते हैं, मिल्की वे गैलेक्सी में रहते हैं। एक क्वेश्चन आप लोगों से और बनेगा मिल्की वे गैलेक्सी के बिल्कुल पास में, सबसे ज़्यादा पास में कौन सी गैलेक्सी है आपको उसका नाम बताना है। देन उसी प्रकार से एक और गैलेक्सी आपको यूनिवर्स में देखने को मिलेगी, वो है एम एटी सेवन गैलेक्सी। हर एक गैलेक्सी में ब्लैक होल होता है, इसी प्रकार से एटी सेवन गैलेक्सी के अंदर भी आपको एक ब्लैक होल देखने को मिलेगा। तो इसी ब्लैक होल की इमेज को कैप्चर किया गया। अब बात की जा रही है क्या वाकई में वो ब्लैक होल था जो हमने कैप्चर किया है या फिर वो कुछ और है, ठीक है। अब ये चीज़ यहाँ पर चलती हुई नजर आ रही हैं, तो पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर बताई जा रही हैं कि वो ब्लैक होल नहीं है, वो एक नेकेड सिंगुलैरिटी है विद अ ग्रेविटोमैग्नेटिक मोनोपोल। तो डिस्कस करेंगे ये नेकेड सिंगुलैरिटी ग्रेविटोमैग्नेटिक मोनोपोल आखिरकार क्या है, इसके बारे में आप लोगों को यहाँ पर ये चीज़ें जानने को मिलने वाली हैं। उससे पहले हमें समझना होगा आखिरकार सर ये ब्लैक होल है क्या, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट नोट्स प्रोवाइड करवा रहा हूँ ब्लैक होल के रिगार्डिंग। आर्टिकल जीएस पेपर थ्री के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ब्लैक होल, ब्लैक होल की सबसे पहली जो इमेज है, सबसे पहली जो पिक्चर है, वो इवेंट होराइजन टेलीस्कोप ने इसको कैप्चर किया था, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ब्लैक होल लोकेटेड होता है गैलेक्सी के सेंटर में, और यहाँ पर ये जो एम एम एटी सेवन है जिसका नाम है मेसियर एटी सेवन, ये जो गैलेक्सी है बेसिकली इसके भी सेंटर में ये ब्लैक होल लोकेटेड है। अब जो ये गैलेक्सी है जिसके बारे में बात कर रहा हूँ, ये गैलेक्सी 53 मिलियन लाइट ईयर्स अवे है फ्रॉम द अर्थ। अब इसका मतलब क्या है, लाइट की जो स्पीड होती है एक सेकंड के अंदर लाइट जितना ट्रैवल कर रही है, तो आप समझ सकते हो तिरपन साल तक लाइट जितना ट्रैवल, तिरपन मिलियन साल तक जितना लाइट ट्रैवल करेगी उतनी दूरी पे आपको वो गैलेक्सी देखने को मिलेगी। मतलब डिस्टेंस, मतलब अनलिमिटेड डिस्टेंस ये देखने को मिलेगा, बहुत लंब, बहुत दूरी पर आपको ये गैलेक्सी देखने को मिलती है जिसका नाम है एम एटी सेवन, ठीक है। तो अर्थ से काफ़ी दूर है, ये आप लोग देख पाओगे। अब जो यह ब्लैक होल है ना, जो भी हमने यहाँ पर इसके इमेज कैप्चर करी थी, ब्लैक होल के अंदर काफ़ी बड़ा मास था, लगभग 6.5 बिलियन सन्स तक का यहाँ पर इसके अंदर वेट देखने को मिलेगा इस ब्लैक होल का। ब्लैक होल काफ़ी बड़ा था ये। प्लस उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे इस ब्लॉक के अंदर ब्लैक होल होता क्या है, मैं आप लोग को आगे समझाऊंगा, इससे पहले थोड़ी चीज़ें और बता देता हूँ। ब्लैक होल यहाँ पर जो टर्म है ना, इसको लाया गया था नाइनटीन सिक्सटीज़ के आसपास। एक अमेरिकन फिजिस्ट थे जॉन आर्किबल्ड व्हीलर, इन्होंने यहाँ पर बताया था ब्लैक होल के बारे में। ब्लैक होल का रेफर किया गया है एक स्पेस की जगह है, मतलब एक छोटा सा स्पेस है, एक कंप्रेस्ड है जहाँ पर ग्रेविटी बहुत कम है, और ग्रेविटी की वजह से मतलब ग्रेव आपको ग्रेविटी फील्ड ज़्यादातर देखने को मिलेगा, और ग्रेविटी होने की वजह से क्या है, वहाँ पर सारी चीज़ें वो अपने अंदर खींच लेता है। ब्लैक होल सारी चीज़ों को अपने अंदर खींच लेता है। इसका मतलब क्या है, मैं आप लोगों को थोड़ा सा पिक्चर के थ्रू क्लियर करता हूँ, थोड़ा सा कंफ्यूज ना हो पाओ आप, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो ये आप लोग देख पाओगे कुछ इस प्रकार से ब्लैक होल का ये इमेज होता है, इस प्रकार से आपको ये ब्लैक होल देखने को मिलता है, ठीक है। इसके अंदर ग्रेविटी बहुत तेज़ है, बहुत तेज़ ग्रेविटी है कि सारी चीज़ों को ये अपने अंदर संभालेगा। अगर जो भी इसके पास गया वो इसके अंदर चला जाएगा। इनफैक्ट अगर लाइट है, लाइट की बात कर रहा हूँ, लाइट चली गई तो लाइट का भी पता नहीं चलेगा लाइट कहाँ गई इसके अंदर, ठीक है। लाइट की स्पीड क्या होती है आप देख पाओगे, लेकिन लाइट भी चली गई ना तो भी नहीं पता चलेगा वो कहाँ गई।
ऐसा होता है ब्लैक होल, ठीक है, इतना डेंजर होता है ब्लैक होल। इस प्रकार की इमेजेस देखने को मिलती हैं ब्लैक होल की। अब इसका स्ट्रक्चर मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। ऐसा ब्लैक होल देखने को मिलता है। इस ब्लैक होल के अंदर एक एक्रीशन डिस्क होती है बाहर। ये इवेंट होराइजन जिसके बारे में चर्चा कर रहे हैं ना हम लोग, इवेंट होराइजन ये जो आर्क बना हुआ है, ये बाहर वाला जो बाउंड्री है, इसको हम लोग बोलते हैं इवेंट होराइजन। इसके बीच वाला जो पोर्शन है वो है सिंगुलैरिटी, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये इवेंट होराइजन है, इवेंट होराइजन के पास में जो जाएगा, इवेंट होराइजन को जैसे ही क्रॉस कर दिया किसी भी चीज़ ने, वो ब्लैक होल के अंदर चली जाएगी, और ब्लैक होल के अंदर चली गई तो पता नहीं और वहाँ से कभी बाहर नहीं आएगा। और ब्लैक होल के अंदर ग्रेविटी इतनी ज़्यादा है कि यहाँ पर वो चीज़ों को अपने अंदर खींच लेता है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। ये आप लोग को ध्यान रखना है। ये है ब्लैक होल के बारे में कुछ चीज़ें। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। ब्लैक होल को थ्योराइज किसने किया, इसके बारे में थ्योरी है वो किसने यहाँ पर दी है, वो है एल्बर्ट आइंस्टाइन। 1915 में यहाँ पर इन्होंने थ्योराइज किया इन सारी चीज़ों को। इवेंट होराइजन क्या होता है ब्लैक होल के अंदर मैंने आप लोगों को बताया, एक बाउंड्री सा बना हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर बोला जाता है कि एक वो एक पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है, अगर वहाँ तक कोई चीज़ पहुँच गई तो वहाँ से वो कभी वापस नहीं आएगी। नो रिटर्न यहाँ पर बोला है, पॉइंट ऑफ नो रिटर्न उसको बोला जाता है। ध्यान रखना, पॉइंट ऑफ नो रिटर्न क्या है, वो है इवेंट होराइजन, ठीक है। अब ये जो ब्लैक होल की इमेज है वो कैप्चर करी थी इवेंट होराइजन टेलीस्कोप ने, इसके बारे में ध्यान रखना है। ये जो टेलीस्कोप है इसके अंदर आप लोगों को आठ रेडियो टेलीस्कोप्स देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर एक तरीके से रेडियो वेव्स को डिटेक्ट करते हुए चलता है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ये मैंने आपको बताया ब्लैक होल के बारे में। नाउ क्वेश्चन ये है सर, यहाँ पे बात की जा रही है कि जो ब्लैक होल है ये ब्लैक होल है भी या नहीं है। ब्लैक होल की वजह ये एक सिंगुलैरिटी हो सकती है, इसके बारे में चर्चा की गई है, तो हम डिस्कस करेंगे ये सिंगुलैरिटी क्या बोला गया है इसको, ये क्या है आखिरकार सिंगुलैरिटी। तो ब्लैक होल सिंगुलैरिटी को हम लोग बोलते हैं ये जैसा बीच वाला पोर्शन है, ठीक है, यहाँ पे आप देख पाओगे इस प्रकार से ब्लैक होल है। ब्लैक होल में एक होराइजन होता है, ऊपर से बाउंड्री आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। ये इसको हम लोग नो रिटर्न पॉइंट बोलते हैं, अगर यहाँ पर कोई चीज़ पूछी तो वापस से रिटर्न नहीं होगी। प्लस इसका जो बीच वाला हिस्सा है वो सिंगुलैरिटी कहलाता है। लेकिन अभी जो बात की गई है, अगर ये ब्लैक होल नहीं है तो ये एक हो सकता है ग्रेविटोमैग्नेटिक मोनोपोल। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि ग्रेविटोमैग्नेटिक मोनोपोल क्या होता है। ग्रेविटोमैग्नेटिक मोनोपोल में क्या होता है, जो इवेंट होराइजन होता है वो नहीं होता। मतलब कि जो आपने ब्लैक होल देखा, ब्लैक होल के अंदर ये वाला इवेंट होराइजन है, ये वाला सिंगुलैरिटी वाला पोर्शन है, जो इवेंट होराइजन होता है वो ब्लैक होल के अंदर नहीं है, तो उसको हम लोग बोलते हैं नेकेड सिंगुलैरिटी। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो ये एक छोटा सा यहाँ पर आइडिया दिया गया, तो इसके अंदर नेकेड सिंगुलैरिटी नहीं है, ऐसी चीज़ें यहाँ पर बताई जा रही है। इसको लेकर एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था। आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे डिजीज़ के बारे में चर्चा हो रही है, जीका डेंगू के बारे में चर्चा हो रही है, जिसके बारे में हम लोग पढ़ते भी रहते हैं काफ़ी बार। तो अभी आगे भी कोई आर्टिकल लगा है तो डिस्कस करेंगे करेंगे सारे नोट्स मैंने आप लोग को प्रोवाइड करवा दिए हैं। अब आते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। देखो यहाँ पर कल एक आर्टिकल काफ़ी चर्चा में था, ठीक है। कल एक लास्ट वाला आर्टिकल था, हमने उसको डिस्कस करने वाले थे, लेकिन क्या हुआ, साउंड नहीं आ रहा था, वीडियो पता नहीं कैसे हैंग होने लगा था, तो मैंने वीडियो को वहीं रोक दिया था। लेकिन खास बात यह है वही आर्टिकल आज यहाँ पर आ चुका है। लेकिन उससे अच्छी बात यह है, कल आर्टिकल बहुत शॉर्ट था, आज आर्टिकल बहुत ज़्यादा डिटेल में है। मतलब एक अच्छा ही काम हुआ कि हम आर्टिकल उसको डिस्कस नहीं कर पाए, आज हम लोग काफ़ी डिटेल में देखेंगे। तो अभी क्या हुआ है, आरबीआई के थ्रू नई स्कीम लाई गई है। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने दो नई स्कीम्स जारी करी हैं, और वो नई स्कीम्स कौन कौन सी हैं हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। एक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अलग अलग नाम है, रिटेल डायरेक्ट स्कीम देखने को मिलेगी। दूसरी है ओम्बड्समैन स्कीम, एक है रिटेल डायरेक्ट स्कीम, दूसरी है इंटीग्रेटेड ओम्बड स्कीम। तो आरबीआई ने यहाँ पर इसके बारे में अनाउंसमेंट पहले ही कर दिया था, लेकिन अब यहाँ पर फाइनली इसको अप्रूव कर दिया है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, इसको अनवील कर दिया गया है। अब यह स्कीम वर्किंग में आ चुकी है। क्वेश्चन क्या है, इस स्कीम से फ़ायदा क्या होगा? पहली स्कीम है retail direct scheme. Retail direct scheme में क्या होगा, जो स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं, जो छोटे मोटे हमारे इन्वेस्टर्स हैं, उनको इतनी ज़्यादा एक तरीके से यहाँ पर आ, मतलब इतनी ज़्यादा आप कह सकते हो परमिशन नहीं मिली हुई थी कि आगे वो लोग गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को खरीद सकें या फिर उसको बेच सकें। तो रिटेल इन्वेस्टर, जो छोटे इन्वेस्टर्स होते हैं, उनको यहाँ पर ज़्यादा यहाँ पर उनको एक तरीके से आप कह सकते हो ना कि क्या कहते हैं यार, एक वर्ड याद नहीं आ रहा, ज़्यादा उनके पास यहाँ पर चॉइसेस नहीं थी। तो जो स्मॉल इन्वेस्टर है वो यहाँ पर जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होती हैं, सरकार बहुत सारी सिक्योरिटीज़ गवर्नमेंट बॉन्ड्स निकालती है जिसको हम लोग परचेज करते हैं, तो वहाँ पे छोटे मोटे इन्वेस्टर नहीं कर सकते थे ये काम। लेकिन अब छोटे मोटे इन्वेस्टर भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ या गवर्नमेंट बॉन्ड्स के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसको खरीद सकते हैं, उसको बेच सकते हैं, वो यहाँ पर रिटेल डायरेक्ट स्कीम के अंदर बताया गया। ठीक है, लेकिन ये म्यूचुअल फंड की तरह नहीं है। पहले भी आप इन्वेस्ट कर सकते थे लेकिन म्यूचुअल फंड की मदद चाहिए थी, लेकिन अब यहाँ पे म्यूचुअल फंड की मदद नहीं चाहिए, आप डायरेक्टली इन्वेस्ट कर सकते हो। ठीक है, ये यहाँ पर बताया गया और सारी चीज़ें वैसी अप्लाई होंगी। यहाँ पर जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पर एक तरीके से बॉन्ड जारी करेगी, यहाँ पर आप लोग खरीद सकते हो और उसके ऊपर आपको एक अच्छा रिटर्न मिलेगा और एक फिक्स्ड रिटर्न मिलेगा और अच्छा रिटर्न मिलेगा। और मैंने जैसा बताया कि जैसे कि फिक्स रिटर्न मिलता है और आपको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर अपना पैसा आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ठीक है, ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। तो जो गवर्नमेंट है यहाँ पर बोरोवर है, बोरोवर पैसा लेगी, प्लस आपको फंड प्रोवाइड कर, मतलब गारंटी देगी कि आपको इसके बारे में रिटर्न मिलेगा, आपको जो है यहाँ पर क्या मिलेगा, इसके रिगार्डिंग इंटरेस्ट मिलेगा, ब्याज मिलेगा। और गवर्नमेंट सिक्योरिटी यहाँ पर ऑफर करती है कि आपको इंटरेस्ट रेट अच्छा मिलने वाला है। जो आप एफडी करवाते हो ना बैंक में फिक्स डिपॉजिट, उससे अच्छा रिटर्न मिलता है यहाँ पर। ठीक है, ऐसा यहाँ पर गवर्नमेंट का स्टेटमेंट है। अब मिनिमम आप कितना पैसा लगा सकते हो, तो प्राइमरी मार्केट, प्राइमरी मतलब इनिशियली आप लोग यहाँ पर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को परचेज कर सकते हो। प्राइमरी प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों के लिए अलाउ किया गया है। मिनिमम दस हज़ार रुपये यहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो और दस दस हज़ार को आप मल्टीप्लाई करते रहो करते रहो, कितना भी मैक्सिमम अमाउंट आप लोग यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो। यूपीआई प्लेटफॉर्म के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू आप लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में। ये यहाँ पर चीज़ें बताई गई हैं। तो इसी को लेकर एक स्कीम दी गई है, रिटेल डायरेक्ट स्कीम, जिसके बारे में आप लोग को ध्यान रखना है। रिटेल जो रिटेलर्स हैं वो डायरेक्टली यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के अंदर, ऐसे आप लोग याद रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर दूसरी वाली स्कीम का नाम क्या है, दूसरी वाली स्कीम का नाम है इंटीग्रेटेड ओम्बड्समैन स्कीम। अब ये इंटीग्रेटेड ओम्बड्समैन का मतलब यह है, यहाँ पर एक पोर्टल लॉन्च कर दिया गया है, एक वेबसाइट है जहाँ पर अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आपको कोई प्रॉब्लम है, छोटे मोटे बैंक के साथ आपका डिस्प्यूट क्रिएट हो चुका है, ठीक है, जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हो गई या बैंक की कंपनी, बैंक हो गए छोटे मोटे, वहाँ पर आप लोग की सुनवाई नहीं हो पा रही है, तो आप अपने मुद्दे कहाँ पे पहुँचा सकते हो, इस पोर्टल पर। इस पोर्टल पे आप लोग दे सकते हो और आरबीआई आपके डायरेक्टली यहाँ पर मुद्दे सुनेगा। तो इसको हम लोग बोलते हैं इंटीग्रेटेड ओम्बड्समैन स्कीम। तो इसके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है। इस पूरे को ऑपरेट करेगा आरबीआई को। आरबीआई यहाँ पर ऑपरेट करने वाला इस पोर्टल को लगभग 22 ओम्बड्समैन ऑफिसर्स होंगे जो कि यहाँ पर आपकी जो भी कंप्लेंट्स होंगी उसकी सुनवाई करेंगे और फिर उसका उन बैंक्स के ऊपर स्टेप्स लिए जाएंगे।
या फिर आपको कोई परेशानी है तो ग्रीवेंस रिड्रेसल का काम करेगा ये स्कीम, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आपको यहाँ पर यहाँ उस पोर्टल पर दे देनी है वो प्रॉब्लम, आपकी जो दिक्कत है वो सॉल्व कर दी जाएगी। आरबीआई यहाँ पर क्या करेगा, एक ओम्बड्समैन को अपॉइंट करेगा, डेप्यूटी ओम्बड्समैन भी होंगे, तीन साल के लिए इनको अपॉइंट किया जाएगा जो कि यहाँ पर काम करेंगे। ओम्बड्समैन टाइप की पहले भी हमारे पास स्कीम हुआ करती थी, लेकिन अब उन सबको मिला दिया जाएगा, तो इसके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। ये एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिला। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में चर्चा की गई है एस फोर हंड्रेड सिस्टम के बारे में। आपको मालूम होगा मैंने काफ़ी बार पढ़ाया है कि अभी हम लोग एक तरीके से रशिया से एस फोर हंड्रेड सिस्टम को परचेज कर रहे हैं। एस फोर हंड्रेड मिसाइल सिस्टम को जिस प्रकार से दिखता है, और यहाँ पर हम लोग को खतरा किसका है, यूएस का। देखो होता क्या है कि अगर कोई भी कंट्री, अगर रशिया से कोई भी कंट्री रशिया से, नॉर्थ कोरिया से या फिर ईरान से कुछ इस प्रकार के डिफेंस सिस्टम को परचेज करती है, खासकर फोकस रशिया के ऊपर रखा जाता है, ठीक है। मान लो किसी कंट्री ने रशिया से इस एस फोर हंड्रेड सिस्टम को परचेज़ किया या फिर कोई और डिफेंस इक्विपमेंट को परचेज़ किया, तो इससे क्या होता है, इससे यूएस नाराज़ होता है। और यूएस क्या करता है, जिस कंट्री ने परचेज़ किया है उसके ऊपर सैंक्शन लगाता है। कौन से सैंक्शन, उसको बोलते हैं हम लोग कार्टसा सैंक्शन, ठीक है। कार्टसा की फुल फॉर्म है countering America adversaries through sanction act. अब ये सैंक्शन क्यों लगाता है, क्योंकि यूएस रशिया से काफ़ी नाराज़ रहता है, रशिया से रिलेशन काफ़ी ख़राब है। ऐसा क्यों भाई, क्योंकि इसके पीछे का दो रीज़न है। एक रीज़न ये है, साल 2014 में क्या किया गया, सॉरी हाँ उस टाइम के आसपास आप कह सकते हो कि रशिया ने क्रीमिया वाले रीजन को हथिया लिया था, ठीक है। यूक्रेन के अंदर आपको क्रीमिया वाला रीजन देखने को मिलेगा, उसको हथियाया, इस वजह से यहाँ पर चर्चा में रहता है, इसकी वजह से यूएस नाराज़ रहता है। उसके बाद दूसरा रीज़न ये है कि 2019 में यूएस के अंदर जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए थे वहाँ पर रशिया ने काफ़ी इंटरफेयर किया था, इसकी वजह से यूएस नाराज़ रहता है, ठीक है। ये इन चीज़ों की वजह से नाराज़ रहता है और इसकी वजह से यूएस चाहता है कि रशिया की सरकार के पास पैसा नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल भी पैसा ना जाए और रशिया की बुरी हालत हो जाए। अब क्या होगा, मान लो कोई कंट्री रशिया से कोई डिफेंस इक्विपमेंट परचेज कर रही है तो उसके बदले में पैसा तो देगी। अब हमने करोड़ों रुपए की डील करी है तो हम लोग भी तो यहाँ पर पैसा प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो एस फोर हंड्रेड सिस्टम हमने जैसे परचेज किया, इसके बदले में रशिया को पैसा वगैरह मिलेगा। तो इंडिया के ऊपर पॉसिबिलिटी यह है कि कार्टसा सैंक्शंस लग सकते हैं, ऐसा यहाँ पर अनाउंसमेंट है, ठीक है, कि इंडिया के ऊपर ये सैंक्शंस लग सकते हैं, इसके बारे में यहाँ पे चर्चा की गई है। ये जो डील है ये काफ़ी पुरानी डील है। अभी यहाँ पर दिसंबर में, इसी साल के दिसंबर में, मतलब अगले महीने ये जो सिस्टम है ये हमारे पास आ जाएंगे। तो उसके बाद पॉसिबिलिटी है कि जो यूएस है हमारे ऊपर सैंक्शन लगा दे। सर क्वेश्चन ये आएगा, क्या यूएस ने ये सैंक्शन पहले भी इस्तेमाल किया है? बिल्कुल, पहले यहाँ पर चाइना और टर्की के ऊपर इस्तेमाल कर चुका है। चाइना के ऊपर ये सैंक्शन लगे हुए हैं। चाइना ने और टर्की ने दोनों ने मिलकर एस फोर हंड्रेड सिस्टम को परचेज़ किया था, किससे? रशिया से। इस वजह से इनके ऊपर यहाँ पर ये एक तरीके से लगा दिए हैं कार्टसा के सैंक्शन। अब यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि भारत के ऊपर भी ये सैंक्शंस लग सकते हैं, ठीक है, इसके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है। अब क्या है ना, यहाँ पर और भी चीज़ें बताई गई हैं, जैसे कि जो कार्टसा इसको इस प्रकार से डिज़ाइन किया गया है कि यहाँ पर कोई अच्छा, ये चीज़ें मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दी हैं कि नॉर्थ कोरिया, ईरान, यूएस यहाँ पर आ, आ, क्या इस प्रकार से सैंक्शन लगाता है, मैंने अभी आप लोगों को बताया। तो बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको डायरेक्टली बता दी हैं, ठीक है। अब बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, घुमा फिरा के बहुत सारी फालतू की बकवास भी है, लेकिन मैंने आपको डायरेक्टली उन चीज़ों को समझाया है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे एक इंपॉर्टेंट बात यह आती है कि कार्ड sorry S four hundred system हमारे लिए ज़रूरत क्यों है। देखो एस फोर हंड्रेड सिस्टम हमारे लिए इसलिए ज़रूरत है क्योंकि आज के टाइम पर भारत के ऊपर खतरा बढ़ चुका है, नए नए थ्रेट्स आ चुके हैं, चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये सब काफ़ी बड़े खतरा बन चुके हैं और हम लोग इस वजह से इसको एस फोर हंड्रेड सिस्टम को एक गेम चेंजर बोलते हैं, जो कि हवा हवा में क्या करेगा, मिसाइल्स को उड़ा देगा, एयरक्राफ्ट्स को उड़ा देगा। इस वजह से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस वजह से हम लोग इसके ऊपर फोकस रख रहे हैं, इसी वजह से हम लोगों ने ये डील करी थी और आज के टाइम पर हम लोग इसको रिसीव कर रहे हैं। देखो पॉसिबिलिटी इससे नज़र ये आती है, बोला यह जा रहा है कि बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना यह है कि अगर हमने इंडिया के ऊपर सैंक्शन नहीं लगाए तो इसकी वजह से जो बहुत सारी दूसरी कंट्रीज़ हैं वो भी ऐसी डील करती हुई नजर आएंगी, वो भी ये डील करती हुई नजर आएंगी। अगर इंडिया के ऊपर सैंक्शन नहीं लगेंगे तो फिर ये भेदभाव हो जाएगा, तो इंडिया के ऊपर सैंक्शन लगने चाहिए, ऐसे बहुत सारे एक्सपर्ट्स का कहना है। उसके बाद आपको मालूम होगा अभी कुछ टाइम पहले यहाँ पर यूएस के एक डिफेंस मिनिस्टर आए थे हमारे यहाँ, ठीक है, तो उन्होंने उनको बोल के भेजा गया था कि आप इंडिया के साथ एक तरीके से जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं लॉयड ऑस्टिन, इनको जब ये इंडिया के अंदर आए अप्रैल 2021 में, तो इनसे बोल के भेजा गया था, एक वहाँ पर सीनेट फॉरेन रिलेशन है, एक कमेटी है, उन्होंने बोल के भेजा कि भारत को फोकस करना, भारत के ऊपर जोर देना कि एस फोर हंड्रेड डील को वापस ले ले, एस फोर हंड्रेड डील ना करे, अगर S four hundred deal clear हो गई ना तो इससे सैंक्शन लग सकते हैं। तो कहीं ना कहीं पॉसिबिलिटी है कि भारत के ऊपर सैंक्शन लग सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पर इस आर्टिकल को समझाया गया है। लेकिन ये डील भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो हम लोग इसके ऊपर भी पूरे तरीके से ध्यान दे रहे हैं। आई होप आपको ये आर्टिकल क्लियर हो चुका है। उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल पर। आज का लास्ट आर्टिकल बात करता है जो एम पी लेड है, ठीक है, एम पी लेड स्कीम है बेसिकली, इसको चेंज किया जा रहा है और चेंज करने के बाद यहाँ पर जो पैसा दिया जाता है वो अभी यहाँ पर पैसा थोड़ा सा कम दिया जाएगा। मैं आपको समझाता हूँ। खासकर क्या है ना, देखो एम पी लेड स्कीम के बारे में, इसकी फुल फॉर्म है member of parliament local area development scheme. यहाँ पर क्या होता है, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, चाहे वो लोकसभा के मेंबर हो चाहे वो राज्यसभा के मेंबर हो, इनको कुछ पैसा दिया जाता है कि अपने एरिया के अंदर डेवलप करें। राज्यसभा के ऑब्वियसली यहाँ पर स्टेट के अंदर डेवलप करेगा और जो एक तरीके से लोकसभा के मेंबर है वो यहाँ पर छोटे मोटे एरियाज़ के अंदर डेवलपमेंट करने के ऊपर फोकस रखते हैं। तो इस स्कीम के बारे में पहले मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें बता देता हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है। और एम पी लेड बेसिकली एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, हमारी केंद्र सरकार यहाँ पर इसको देखती है। इस स्कीम को बनाया गया था 1993 के अंदर। ये हमारा मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंडर में आती थी, लेकिन बाद में इसको ट्रांसफ़र कर दिया गया ministry of statistics and programme implementation के अंडर में। इसका मेन काम क्या है कि हर साल जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होता है इनको पाँच करोड़ रुपये दिए जाते हैं, दो इंस्टॉलमेंट में, दो किस्तों में, लगभग ढाई करोड़ एक बार, ढाई करोड़ एक बार। और ये जो फंड है ये एम पी लेड के अंदर यहाँ पर यूज़ किया जाता है डेवलपमेंट के ऊपर। अब जो एम पीज़ हैं वो कोई भी हो सकता है, चाहे वो लोकसभा का हो सकता है, चाहे वो राज्यसभा का हो सकता है, सभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। तो लोकसभा को रिकमेंड किया जाता है कि आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करोगे और राज्यसभा को ऑर्डर किया जाता है कि आप लोग इस स्टेट लेवल पर, राज्य के लेवल पर आप लोग यहाँ पर डेवलपमेंट करोगे। इसके ऊपर यहाँ पर ये फोकस रखा जाता है। और मेन काम क्या होता है कि आप लोग ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाओगे, एजुकेशन प्रोवाइड करवाओगे, इसी पैसों से हेल्थ के ऊपर काम करोगे, सैनिटेशन के ऊपर काम करोगे, साफ सफाई के ऊपर, सड़कें बनवाओगे, ये सारे काम करने होते हैं इन पैसों से। लेकिन आज के टाइम पर हम लोग ज़्यादातर फोकस रखते हैं जो सरकारी योजनाएं हैं, सरकारी स्कीम है, उनको और ज़्यादा अच्छे से इंप्लीमेंट करें इन्हीं पैसों का इस्तेमाल करके।
जैसे स्वच्छ भारत अभियान हो गया, एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन हो गया, ठीक है। तो इन सारी स्कीम को अच्छे से इंप्लीमेंट किया जा सके, इसकी वजह से भी ये सारा पैसा खर्चा जाता है, इसके बारे में आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर बातचीत की गई है एमपीलैड स्कीम के बारे में। एमपीलैड स्कीम के बारे में आपको पता चल गया कैसे काम करती है, मैंने आपको बता दिया कैसे कैसे यहाँ पे पैसा खर्चा जाता है। कॉन्ट्रोवर्सी क्या है, कॉन्ट्रोवर्सी ये रहती है पहले से ही, देखो काफ़ी विवाद में है, बार बार बोला गया है इस स्कीम को रोको या फिर इस स्कीम को रिव्यू करो, क्योंकि इसके अंदर घोटाला बहुत होता है, जो पैसा है वो मिसयूज़ किया जाता है गलत तरीके से, पैसा कभी लगाया ही नहीं जाता, कभी रख लिया जाता है, ठीक है, घोटाला बहुत ज़्यादा होता है। तो इस स्कीम को इंप्रूव करना पड़ेगा, इसको लेकर बातचीत की जाती है। अभी इस स्कीम को कोरोना के टाइम पर सस्पेंड कर दिया गया था, 6 अप्रैल 2020 में इसको सस्पेंड किया गया। क्यों? सरकार चाहती है कि जो छोटा छोटा पैसा भी है वो हम लोग को चाहिए पेंडेमिक से लड़ने के लिए, तो कोई भी पैसा नहीं दिया गया। इस वजह से यहाँ पर आर्टिकल चर्चा में है कि अब यहाँ पर वापस से इस स्कीम को चालू कर दिया गया है। लेकिन पहले कोरोना से पहले 5 करोड़ रुपए मिलते थे एमपीज़ को साल में, लेकिन अब यहाँ पे 5 करोड़ नहीं मिलेंगे, अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 2 करोड़ रुपए मिलेगा ताकि डेवलपमेंट करने के लिए, और वो भी जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स है उसी के ऊपर ज़्यादातर ध्यान दिया जाएगा। ये आप लोगों को देखना है, ये आपकी बार बताया गया, ठीक है। इसकी को वजह से यहाँ पर इसको रिस्टोर किया गया है और पाँच, दो, पाँच करोड़ की जगह 2 करोड़ रुपये आपकी बार मिलने वाले हैं। अब यहाँ पर 2 करोड़ रुपये जो मिलेंगे उससे मेन फोकस किस पर रखा जाएगा, उससे मेन फोकस रखा जाएगा कि बच्चों को हम लोग लैपटॉप्स, टैबलेट्स वगैरह प्रोवाइड करवा सकें, लैपटॉप्स प्रोवाइड करवा सकें, ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करवा सकें, स्मार्टफोन प्रोवाइड करवा सकें, ताकि जो बच्चा है वो अपनी ऑनलाइन क्लासेस ले सके, आने वाले टाइम पर जो पैंडमिक है उससे भी लड़ सके। इसके ऊपर यहाँ पर फोकस रखा गया है। आई होप आपको ये भी अच्छे से क्लियर हो चुका है। नाउ ये थे कुछ आर्टिकल, आज का न्यूज़पेपर एनालिसिस काफ़ी इंपॉर्टेंट था। हाँ, कल हमारा एक लास्ट वाला आर्टिकल लग गया था, वो हमने डिस्कस किया। उसके बाद एडिटोरियल पर एक आर्टिकल था, नेहरू जी के बारे में चर्चा की गई थी, क्योंकि आज चौदह नवंबर है तो चौदह नवंबर को नेहरू जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है, तो इसी को लेकर एक आर्टिकल कल पब्लिश हुआ था, उसी के बारे में चर्चा की गई थी। लेकिन आपको मैं वो आर्टिकल कल पढ़ा दूंगा, क्योंकि कल भी आपको नेहरू जी को लेकर एक ना एक एडिटोरियल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उसके बारे में टेंशन मत लेना। बाकी जो आर्टिकल रह गया था आपका वो मैंने आपको कवर करवा दिया है। यहाँ पर जो लास्ट वाला आर्टिकल जहाँ पे आवाज़ नहीं आ रही थी वो हमने अभी ये कवर किया है, ठीक है। आप लोग कल वाला पीडीएफ भी देख सकते हो, यही बिल्कुल सेम आर्टिकल है, इनफैक्ट वहाँ से अच्छा आर्टिकल यहाँ पर दिया गया है। ओके, तो गाइज यहाँ पर इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।